So petrol versus thermocoll का है ये part 2, part 1 में मैंने आपको पताया था कि thermocoll और petrol को अगर हम add करें तो उसका क्या reaction होता है तो उसका link आपको description box में मिल जाएगा, तो ये same वही solution है जिसमें हम और quantity में thermocolls add करेंगे तब तक आपको thermocolls add करने जब तक वो mix होना बंदना हो जाए, आप जब mix करते जाओगे तो आप एक चीज देखोगे कि thermocoll और petrol ने अपने characteristics खो दिये हैं और एक नया ही कोई product बना है जो कि yellowish color में आपको देखेगा ना ही वो solid होगा ना ही वो liquid होगा तो एक study में ये पाया गया है कि इन दोनों के mixture से बनता है कि strong adhesive, strong glue जो आप काफी सारी चीजों को stick कर और ने में यूज कर सकते हैं So for more details stay tuned with Magnum Trayvist